Hello everyone, welcome to Vidyatrans. Previous lecture में हमने देखा था कि Boost converter क्या होता है, इसका वर्क क्या होता है, क्या करता है ये, और उसकी डिफरेंट एप्लीकेशंस को समझा था कि उसकी क्या क्या एप्लीकेशन है। तो आज के इस लेक्चर में देखेंगे कि Boost converter कैसे काम करता है और उसके Waveforms को ड्रॉ करेंगे, यानी ईच कंपोनेंट्स के अक्रॉस voltage और उसके थ्रू फ्लो होने वाले करंट की Waveforms को ड्रॉ करेंगे, किस तरीके की वेव शेप रहती है। तो सबसे पहले समझते हैं कि इसकी Working कैसे रहती है। जैसे कि यहाँ पे एक Switch लगा है Boost converter का, ये कंप्लीट सर्किट डायग्राम है Boost converter. तो ये Switch को हम क्या करते हैं Boost converter में या फिर एनी DC DC converter में Switch को हम हाई फ्रीक्वेंसी के साथ ऑन ऑफ ऑन ऑफ करते हैं। जैसे ही इसको ऑन करते हैं, यानी जैसे ड्यूटी साइकिल क्या होती है, T on by T S, या टी ऑन हो गया D T S, D इस टाइम इतने टाइम के लिए हम इसको ऑन करते हैं Switch को। जब Switch ऑन होता है तो सर्किट की वेवफॉर्म जो Boost converter सर्किट का कॉन्फ़िगरेशन यानी Boost converter का सर्किट इस तरीके से बन जाता है, क्योंकि जब Switch ऑन हो गया तो ये वाला शॉर्ट हो जाएगा, ये वाला लेग यहाँ पे जो Switch लगा है। इसके बाद इंडक्टर के अक्रॉस voltage कितना आ गया, ये प्लस माइनस VL हो गया, VL, ये VD आ गया। यहाँ पे क्या है, यहाँ पे Diode था, Diode ऑफ हो जाएगा, यानी किस तरीके से ऑफ होगा, जैसे यहाँ समझे कितना voltage आएगा, ये वाला पॉइंट V0 से कनेक्टेड है तो ये वाला पॉइंट प्लस V0 हो गया, और ये वाला पॉइंट, ये वाला, ये कहाँ कनेक्टेड है, एक ग्राउंड से कनेक्टेड है, ये जीरो हो गया। तो Diode किस तरीके से कनेक्टेड है, इस तरीके से। तो ये वाला कैथोड टू एनोड voltage कितना आ रहा है, प्लस माइनस V0। तो ये रिवर्स बाइस्ड हो जाएगा, जब रिवर्स बाइस्ड हो गया तो ये ऑफ हो जाएगा, ऑफ की तरह, यानी यहाँ पे ओपन सर्किट की तरह एक्ट करेगा। तो ये लोड जो है यहाँ पे लोड सप्लाई से डिस्कनेक्ट हो गया, और इंडक्टर क्या हो रहा है इस केस में, अब चार्ज हो रहा है, यानी इंडक्टर एनर्जी को स्टोर कर रहा है। इस तरीके से ये करंट फ्लो होगा तो इंडक्टर चार्ज हो रहा है।
इस केस में। और यहाँ से कैपेसिटर, ये स्टडी, ये हमें याद रखना होगा कि हम अभी स्टडी स्टेट की बात कर रहे हैं, जब को काफी थोड़ा से टाइम बाद सर्किट का ऑपरेशन देख रहे हैं, यानी ये नहीं कि हमने एकदम नया सर्किट डिजाइन किया और उस टाइम पे हमने Switch को ऑन किया, उसका बिहेवियर थोड़ा सा डिफरेंट होगा। इसको मैंने बक कन्वर्टर के केस में डिस्कस किया था, आप देख सकते हैं उसमें उस वीडियो में किस तरीके से वेवफॉर्म राइज होती है, inductor current किस तरीके से स्टेडी स्टेट में पहुंचता है। तो सेम, तो यहाँ पे अभी कैपेसिटर चार्ज है, तो ये क्या करेगा, ये लोड करंट को कैपेसिटर सप्लाई करेगा जब Switch ऑन है, और इंडक्टर यहाँ पे एनर्जी स्टोर कर रहा है। कैपेसिटर यहाँ एनर्जी डिस्चार्ज, एनर्जी जो स्टोर पहले की गई थी उसको यहाँ पे डिस्चार्ज कर रहा है, लोड के लिए दे रहा है। अब यहाँ पे इंडक्टर चार्ज हुआ। अब जब Switch ऑफ करते हैं, जब Switch को ऑफ किया तो सर्किट का कॉन्फ़िगरेशन अब किस तरीके से बदल जाएगा। यहाँ देखें, यहाँ पे ये Switch ऑफ हो गया, अब Diode ऑन हो जाएगा, फॉरवर्ड वाइज हो जाएगा Diode, क्योंकि इंडक्टर का करंट, या ऐसे समझें करंट के फॉर्म में, क्योंकि इंडक्टर का करंट एकदम से जीरो होगा नहीं, तो यहाँ ये करंट इसको फॉरवर्ड वाइज कर देगा तो Diode ऑन हो जाएगा। तो अब क्या हुआ, अब जो इंडक्टर में स्टोर एनर्जी थी और सप्लाई भी कनेक्टेड है, ये दोनों सब एनर्जी तो उसका सोर्स से और इंडक्टर से दोनों की एनर्जी अब लोड में जा रही है, यानी यहाँ कैपेसिटर भी चार्ज हो रहा है और लोड में भी करंट फ्लो हो रहा है। एक टाइम पे क्या हो रहा था, इस केस में ऑन टाइम पे इंडक्टर एनर्जी स्टोर कर रहा था, कैपेसिटर डिलीवर कर रहा था। अब क्या है, यहाँ पे इंडक्टर डिस्चार्ज हो रहा है और सोर्स के साथ भी सोर्स भी दे रहा है, इंडक्टर भी दे रहा है, और इस केस में अब कैपेसिटर चार्ज हो रहा है, लेकिन लोड के लिए कंटिन्यूअसली करंट मिल रहा है। आई नॉट समझ लेते क्या होगा, V naught by R, load resistance अगर आर है, ये हो गया V naught by R. तो इस तरीके से ये Boost converter काम करता है। यहाँ अभी करंट किस तरीके से हो गया, ऐसे दो पार्ट में, ये कैपेसिटर में चार्ज हो रहा है, यहाँ से करंट जाएगा और इधर लोड की तरफ जाएगा। तो इस तरीके से Boost converter काम करता है। तो अब देखते हैं Boost converter की डिफरेंट Waveforms को, यानी अभी देखें ये है हमारा रेफरेंस, एज ए रेफरेंस बोले कि इंडक्टर के voltage को हम इस तरीके से ले रहे हैं कि ये वाला प्लस टर्मिनल है, ये वाला माइनस टर्मिनल, करंट की डायरेक्शन इस तरफ है और ये सारी रेफरेंस मान के इस इन waveforms को हम ड्रॉ करेंगे। तो ये है boost converter के लिए डिफरेंट रेफरेंस। तो अब ड्रॉ करते हैं waveforms इंडक्टर के लिए।
अनअकैडमी के कुछ नए बैचेस स्टार्ट हुए हैं फॉर GATE 2023 electrical के लिए, जो कि 15 दिसंबर से आपके स्टार्ट हो गए हैं। तो आप इन कोर्सेज को भी ज्वाइन कर सकते हैं। उसके लिए आपको प्लस सब्सक्रिप्शन लेना होगा और प्लस सब्सक्रिप्शन पे अगर आप 10% ऑफ चाहते हैं तो आप Vidya Trans लाइव कोड का इस्तेमाल करें। सेम ECE के लिए भी आपके बैचेस स्टार्ट हो गए हैं, तो आप इनको भी ज्वाइन कर सकते हैं। आपको सेम कोड यूज करना है, Vidya Trans लाइव। इंडिया की टॉप फैकल्टी अनअकैडमी में पढ़ा रही है, तो आप इनका बेनिफिट ले सकते हैं। सेम आपके कुछ नए बैचेस स्टार्ट हो रहे हैं, उनकी डिटेल आप देख पा रहे होंगे। 15 दिसंबर से आपके CSIT, mechanical, civil, electrical और EC के बैचेस स्टार्ट हो गए हैं। तो आपका कोई फ्रेंड भी है जो अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन लेना चाहता है तो उसको आप बता सकते हो कि आप अगर Vidya Trans लाइव कोड का इस्तेमाल करोगे तो आपको 10% ऑफ मिलेगा। Thank you very much.
जैसे यहाँ है VD हमारा अगर इनपुट साइड voltage DC है तो ये कांस्टेंट DC है, इसमें कोई भी वेरिएशन नहीं हो रहा है। और आउटपुट voltage क्या होता है boost converter के केस में, V naught equal to VD input voltage divide by 1 minus D। D duty cycle हो गया। ड्यूटी साइकिल को चेंज करके हम इसके आउटपुट voltage को चेंज कर सकते हैं। ड्यूटी साइकिल क्या कितने वेरी, कहाँ से कहाँ तक वेरी करता है, 0 से 1 के बीच में। 0 से 1 में से 1 से कम वैल्यू माइनस करेंगे तो ये वैल्यू हमेशा, ये कंप्लीट वैल्यू हमेशा 1 से कम रहेगी। तो V naught क्या होगा, V naught हमेशा VD input voltage से ग्रेटर रहेगा। तो boost converter का यही काम है कि इनपुट voltage अगर हमारे पास लो है तो ये हाई voltage में उसको बूस्ट करेगा। तो ये बूस्ट ये किस तरीके से आता है इसको हम ड्राइव करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। और ये हो गया आउटपुट voltage की वेवफॉर्म। इसको भी हमने कांस्टेंट माना है क्योंकि अभी हम पिछले बक कन्वर्टर का डिस्कस किया था, उसमें बताया था कि स्मॉल रिपल अप्रोक्सीमेशन, थोड़ा सा इस तरीके का voltage नहीं रहता है, थोड़ा सा रिपल रहता है आउटपुट voltage में। लेकिन अभी इजी कंप्यूटेशन के लिए तो हम इसको क्या मान ले रहे हैं, कांस्टेंट। अब देखते हैं जब Switch ऑन है तो सबसे इम्पोर्टेंट पहले भी बताया था कि बक कन्वर्टर के केस में इंडक्टर के अक्रॉस voltage और इंडक्टर के थ्रू जो करंट फ्लो होता है उसकी वेवफॉर्म काफी इंपॉर्टेंट होती है। तो अभी ये देखते हैं VL, इसका रेफरेंस इस तरीके से मानो VL तो जब VD जब Switch ऑन है तो VD इसके इंडक्टर के अक्रॉस आ गया, ये प्लस, क्योंकि ये वाला टर्मिनल यहाँ आ गया, माइनस टर्मिनल यहाँ पहुंच जाएगा क्योंकि ये शॉर्ट सर्किट हो गया इस टाइम पे, ये भी माइनस हो गया, तो VL हो गया, VL हो गया VD, capital VD, ये हो गया कैपिटल VD यानी इनपुट voltage के इक्वल। तो ये ऑन टाइम Switch ऑन है। जब Switch ऑफ है, जब Switch ऑफ हुआ तो ये voltage प्लस माइनस VL कितना होगा, ये हो गया। अब यहाँ पे आप सिंपल KVL लगा देंगे क्योंकि यहाँ भी voltage क्या है V0। जब KVL लगाएंगे तो VL आएगा VD minus V0, तो ये आ गया VD minus V0। यहाँ पे जैसे यहाँ देखें VL जब T on है, DTS हो गया T on time, ये ऑन टाइम है, ये 1 माइनस DTS ये ऑफ टाइम है, T on और ये ऑफ, T off, ये TS time हो गया यहाँ पे, जैसे यहाँ दिया, ये एक कंप्लीट साइकिल हो गई। इसके बाद दूसरी साइकिल रिपीट कर रही है। तो ये हो गया BL की, जैसे ऑन टाइम पे VD और ऑफ टाइम पे VD minus V naught complete, इसके बाद साइकिल रिपीट कर रही है। अब करंट क्या होगा, यहाँ पे ये करंट, ये वाला करंट फ्लो होगा, तो VL क्या होता है, L DI VD equal to L DI by DT DIL by DT। जब ये कांस्टेंट वैल्यू है DIL by DT, IL क्या होगा, एक लीनियर फॉर्म में आ जाएगा क्योंकि ये कांस्टेंट वैल्यू है, एक लीनियर लाइन इक्वेशन बन जाएगी IL, क्योंकि अगर ऐसे ही देखें यहाँ 0 to TS VD by L DT ये रहेगा, तो ये कांस्टेंट है तो T time multiply हो जाएगा, तो यानी लाइन की इक्वेशन बनेगी इस तरीके की। तो इसका स्लोप क्या हो गया, ये स्लोप क्या है DIL by DT, तो ये VD by L हो जाएगा, VD by L, और सेम ऑफ के केस में ये डिवाइड बाई L, तो ये हो जाएगा DIL by DT, ये वाला स्लोप, क्योंकि ये डिक्रीजिंग स्लोप क्या होगा VD minus V naught, VD minus V naught हमेशा लेस देन 0 रहेगा क्योंकि Boost converter case में V naught always is greater than VD। तो ये हो गया इंडक्टर की करंट की वेवफॉर्म और voltage की वेवफॉर्म। अब और दूसरी waveforms को देखते हैं किस तरीके से ड्रॉ करेंगे। अब है Diode की voltage की वेवफॉर्म कैसे आएगा। जब Switch ऑन है तब Diode ऑफ है। अजम्पशन हमने क्या लिया है, रेफरेंस VD, ये वाला voltage. तो यहाँ voltage कितना हो गया, ये ग्राउंड से कनेक्टेड है और ये प्लस V not, तो VD हो गया हमारा ऑफ टाइम पे VD equal to V naught, लेकिन पोलैरिटी क्या रहेगी, माइनस, नेगेटिव, तो माइनस V not. और जब Diode ऑफ ऑन है, ऑफ टाइम पे Diode कंडक्ट कर रहा है तो उस टाइम पे voltage उसका जीरो हो जाएगा और सेम साइकिल रिपीट करेगी। अब Diode करंट की बात करें तो ये भी इंडक्टर के करंट अगर देखो, जब ऑफ है Diode तो कोई करंट फ्लो नहीं हो रहा, तो जीरो करंट Diode से। लेकिन जब Diode ऑन हो गया तो जो इंडक्टर का करंट है ऑफ टाइम में तो सेम करंट आ जाएगा। तो इस तरीके से ये वेवफॉर्म आ गई। ऐसे इंडक्टर का क्या था, इस तरीके से, इस तरीके की इंडक्टर की वेवफॉर्म थी। तो ये वाला पार्ट ये हो गया Diode करंट, जैसे इस केस में ये वाला पार्ट VD, और इसका स्लोप सेम रहेगा जो inductor current का स्लोप है VD minus V naught by L। तो ये हो गया इंडक्टर Diode करंट की वेवफॉर्म। और ऐसे ही सेम Switch के लिए करेंगे, जब Switch ऑन है तो उसके अक्रॉस voltage जीरो हो गया, जैसे यहाँ पे जीरो आ गया। जब Switch ऑन है, Switch ऑफ है तो Switch ऑफ के केस में voltage कितना हुआ, यहाँ प्लस माइनस we switch लेंगे। We switch क्या हुआ, ये voltage यहाँ पे आएगा plus V naught, negative connected है तो we switch हो गया V not, तो यहाँ पे ये V not आ गया, Switch voltage ये भी V not ये आ गया। और सेम Switch की करंट क्या होगी इस टाइम पे, जब Switch ऑन है तो इसका टाइम पे जो IL की करंट है, यानी ऑन टाइम के केस में जब Switch ऑन है तो ये वाली करंट inductor current के इक्वल होगी। तो यहाँ से ये वाली waveform VD by L slope के साथ ऐसे ड्रॉ करेंगे। ये थी इंडक्टर की करंट, सॉरी Switch के थ्रू जो फ्लो होने वाला करंट है। अब देखते हैं कैपेसिटर के अक्रॉस कितना voltage आएगा, क्योंकि कैपेसिटर पैरेलल कनेक्टेड है लोड के साथ तो सेम voltage रहेगा, तो VC equal to V naught हो जाएगा। अब Source current की बात करते हैं। Source current क्या है, यहाँ से ये ऑफ ऑन टाइम में ये वाला करंट है सोर्स से फ्लो होने वाला IS, IS on, तो जो इंडक्टर का करंट है वही Switch वही सप्लाई से फ्लो हो रहा है, तो यहाँ पे ये आ गया ऑन टाइम के लिए, DTS के लिए यहाँ तक सेम इंडक्टर का करंट। लेकिन जब Switch ऑफ है तब भी सप्लाई से करंट फ्लो हो रहा है यहाँ पे, तो जो सब IS हो गया तो वो भी inductor current की तरह ही रहेगा, तो यहाँ पे ये इस तरीके से डिक्रीज करेगा। तो IS equal to यहाँ पे IL, supply current equal to low inductor current. तो जो बक कन्वर्टर के केस में था, जो सप्लाई से करंट ड्रॉ हो रहा था वो डिसकंटिन्यूअस था, लेकिन जब Boost converter के केस में जो करंट है सप्लाई करंट वो कंटिन्यूअस है, जैसे ये वाला है कंटिन्यूअस है, तो इसलिए Boost converter के केस में इनपुट फिल्टरिंग की कम रिक्वायरमेंट रहती है, तो कंटिन्यूअस करंट रहता है। लेकिन बक कन्वर्टर में डिसकंटिन्यूअस रहता है, केवल Switch ऑन होता है कि इस टाइम पे करंट फ्लो होता है, ये यहाँ पे जीरो रहता है। तो ये था सप्लाई करंट। अब बात करते हैं IC कैसे निकालेंगे। जब Switch ऑन है तो IC की जो रेफरेंस लिया था इस तरीके से लिया है IC। तो जब Switch ऑन है तो जो लोड करंट तो फ्लो ही होगा यहाँ से I0, तो IC क्या हो गया माइनस I0, क्योंकि यहाँ से जब सप्लाई से सॉरी जो कैपेसिटर से करंट फ्लो होगा यहाँ से ऐसे कैपेसिटर से लोड की तरफ, तो IC हो गया माइनस I0। ऐसे यहाँ पे IC minus I0, ये माइनस I0। और जब Switch ऑफ है उस केस में क्या है, कैपेसिटर में करंट जा रहा है, लेकिन कितना, ये Diode करंट हो गया, यहाँ पे Diode कनेक्टेड था, Diode करंट, और ये I0, यहाँ IC, तो IC हो गया अब ID minus I0। ये Diode करंट की वेवफॉर्म थी, इस तरीके की वेवफॉर्म रहती है। तो जब ऑफ टाइम पे I0 में से हम ID minus कर देंगे तो यहाँ पे इस तरीके की वेवफॉर्म आ जाएगी। डिपेंड करेगा कि ये वैल्यू कितनी ऊपर रहेगी या नीचे आएगी, कि कितनी एवरेज वैल्यू है, ये I0 की वैल्यू कितनी ज़्यादा है उस पर डिपेंड करेगा। तो और रिपल करंट पे भी डिपेंड करेगा, अगर रिपल करंट ज़्यादा है ये वैल्यू और ज़्यादा होगी, इधर होगी, ये यहाँ होगा तो नीचे से ऐसे इस तरीके की वेवफॉर्म भी आ सकती है।
ऐसे इस तरीके की वेवफॉर्म भी आ सकती है। लेकिन या इस केस में भी अगर ऐसे ही डायरेक्टली देखें, ऐसा ना मान के आई नॉट में से जीरो माइनस किया, सॉरी I D में से ये जीरो में से आई not minus करेंगे तो माइनस आई नॉट. ये थी कैपेसिटर के थ्रू फ्लो होने वाला करंट। तो ये है different waveforms boost converter के लिए। नेक्स्ट लेक्चर में हम देखेंगे कि इसका मैथमेटिकल एनालिसिस कैसे करेंगे, तो देखते हैं। Thank you.